नमस्कार सर, मेरा नाम Raju है। आज का टॉपिक है कि Best Mutual fund 2023 में और आज से शुरुआत करना है mutual fund, पहले कभी नहीं किया, तो पांच वो कौन सा फंड होगा जो आज से शुरुआत करें। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि दो कैटेगरी के लोग हो सकते हैं। एक जिनके पास पैसा बहुत कम है लेकिन टाइम बहुत ज़्यादा है, हो भी सकता है, होगा ही टाइम ज़्यादा, अब कुछ भी नहीं है तो पैसा कम है तो टाइम ज़्यादा देना ही पड़ेगा। एक दूसरे कैटेगरी के लोग हैं, कहते हैं टाइम मेरे पास बहुत कम है, एकदम कम टाइम है, पैसा बहुत ज़्यादा है, बताइए कहाँ लगा दूँ। तो सबसे पहला बात करते हैं जिसके पास टाइम ज़्यादा है और पैसा कम है। तो फार्मूला सिंपल है, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, पंद्रह हज़ार, पंद्रह साल, पंद्रह परसेंट से एक करोड़ रुपया हो जाता है। और आपको जिसको कम पैसा है और ज़्यादा समय है, सिर्फ स्मॉल कैप में पैसा लगाना है, आप कहेंगे कि ये तो बहुत ज़्यादा रिस्क हो जाएगा। रिस्क जो है लंबे समय में मिनिमाइज हो जाता है। और जो बोलते हैं ना रिस्क है, रिस्क है, रिस्क है, अगर मैं स्मॉल कैप का पहले बात कर लेता हूं कि पांच कौन सा फंड, यहाँ मैंने बारह साल सेलेक्ट किया है क्योंकि तेरह चौदह पंद्रह करूंगा तो काफ़ी सारा फंड पंद्रह साल पहले था ही नहीं, बारह साल में वो सारे अच्छे फंड आ रहे हैं। और पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ लिखा। तो यहाँ पे पहला फंड आता है Nippon India small cap, AUM देखेंगे चौबीस हज़ार करोड़, दूसरा का एयूएम देखेंगे पंद्रह हज़ार crore, DSP small cap AUM आठ हज़ार करोड़, कोटक का छियासी सौ करोड़ और एक क्वांट स्मॉल कैप काफ़ी दिनों से अच्छा कर रहा है पैंतीस सौ करोड़। इस तरह से पांच फंड लिया। पहला रिकॉर्ड देखते हैं कि पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ किसी एक फंड में हुआ 2011 से लेके अब तक, तो इक्कीस लाख साठ हज़ार जमा हुआ है और पैसा बना है चौरानवे लाख रुपया पिछले बारह साल में, तेईस परसेंट का रिटर्न दिया है। दूसरा फंड एसबीआई स्मॉल कैप ने इक्कीस लाख रुपया जमा हुआ है, इक्कीस लाख साठ हज़ार, और वैल्यू बना है इक्यानवे लाख रुपया। अब इसको बारह पे हमने कैलकुलेट किया है, बारह साल पे, आप तेरह चौदह पंद्रह पे देखिएगा कि ये रिटर्न या इससे कम रिटर्न पंद्रह परसेंट, सोलह परसेंट, बारह परसेंट से क्या होता है। यहाँ के बाद बारह तेरह चौदह पंद्रह कैलकुलेट करेंगे खुद से। फिर डीएसपी स्मॉल कैप में पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ किया था दो हज़ार ग्यारह से लेकर अब तक, इक्कीस साठ, यहाँ भी इतना ही जमा हुआ और पैसा बना है तिहत्तर लाख रुपया। चौथे और पांचवें Kotak small cap, Quant small cap में बना है एक में इकहत्तर लाख, एक में अड़सठ लाख। तो एवरेज भी अगर आप देखते हैं यहाँ पे एवरेज रिटर्न तो अठारह दशमलव टू वन परसेंट का रिटर्न मिला है, जबकि फार्मूला क्या बोलता है पंद्रह हजार, पंद्रह साल, पंद्रह परसेंट से एक करोड़ रुपया हो जाता है। सोलह सत्रह अठारह होगा तो उससे ज़्यादा पैसा हो जाएगा या पंद्रह साल से पहले वो टारगेट आपका पूरा हो जाएगा। अब दूसरा बात है, एक चीज और यहाँ पे छूट गया, जो रिस्क बोलते हैं ना, रिस्क हो जाएगा, रिस्क हो जाएगा। अगर आप पांच स्मॉल कैप में लगाते हैं, मैं एक स्मॉल कैप का बात करता हूँ, एसबीआई स्मॉल कैप में यदि आप पैसा लगाते हैं तो ये आपका पैसा कितने कंपनी में इस तरह से डिवाइड हो जाता है। जो भी एसआईपी कर रहे हैं दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, वो सारे इतने कंपनी में आपका पैसा इन्वेस्ट हो जाएगा। एक ही स्मॉल कैप का बात कर रहे हैं तो ऐसे करके टोटल मार्केट में बावन सौ कंपनी है, इसमें से ढाई सौ तीन सौ आप लार्ज कैप मिड कैप को हटा दीजिए, बाकी जितना भी बचा वो तो स्मॉल कैप हो गया। तो यहाँ देखते हैं, सिर्फ स्मॉल कैप का बात करते हैं, एसबीआई स्मॉल कैप संतावन से अंठावन कंपनी में आपका पैसा इन्वेस्टेड है। छोटे छोटे परसेंटेज में ये सारा पैसा आपका डिवाइड हो गया। तो रिस्क मिनिमाइज होता है, हो जाता है लंबे समय के लिए। छोटे ड्यूरेशन के लिए गिरता है तो सब गिरता है, बढ़ता है तो सब बढ़ता है, लेकिन लंबे समय में एवरेज आउट करके आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल जाता है। अब दूसरे कैटेगरी का बात है, जो कहते हैं मेरे पास टाइम बहुत कम है, पैसा बहुत ज़्यादा है, तो इनको सब कुछ चाहिए। एक लार्ज कैप में भी लगा लिया, एक मिड कैप में भी लगा लिया, एक स्मॉल कैप में भी लगा लिया, एक मल्टी कैप और एक फ्लेक्सी कैप भी इनको चाहिए। और ये मान के चलता हूँ कि ई एल एस एस में तो पहले से पैसा इन्वेस्ट कर ही रहे होंगे। तो यहाँ पे मैं पांच टॉप mutual fund इनके लिए लिया हूँ। पहला ब्लू चिप, ब्लू चिप में S B I blue chip select किया और यहाँ पे सिलेक्टेड है पिछला दस साल और पचास लाख रुपया वन टाइम इन्वेस्ट किया, तो पचास लाख रुपये बहुत ज़्यादा अमाउंट है। आप कैलकुलेटर में जाके star S I P dot in में जाके एक लाख, दो लाख, पाँच लाख कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, पर हमने यहाँ पचास सेलेक्ट किया है। तो फंड का नाम है S B I blue chip, पचास लाख का वैल्यू एक करोड़ बिरानवे लाख रुपए बनाया है, चौदह दशमलव फोर फोर परसेंट का रिटर्न मिला है। पहला लार्ज कैप का बात करते हैं। उसी तरह यहाँ पे मिड कैप कैटेगरी में H D F C mid cap opportunity, इसने बनाया है two point nine four crore. यहाँ पे देख लेते हैं H D F C mid cap opportunity पचास लाख रुपए दो हज़ार तेरह में लगाया था वन टाइम, उसका वैल्यू है टू पॉइंट नाइन फोर करोड़। अब स्मॉल कैप का बात कर लेते हैं, तो स्मॉल कैप में निपॉन स्मॉल कैप इसने बनाया है पचास का पिछले कितना साल, दस साल में पाँच करोड़ रुपया बनाया है। पचास लाख रुपया वन टाइम रखा था दस साल पहले, तो दस गुना पैसा हुआ है पिछले दस साल में, पाँच करोड़ बनाया, पच्चीस दशमलव नाइन सिक्स परसेंट का रिटर्न मिला है। और यहाँ पे जो फंड मैनेजमेंट चार्ज है, ब्रोकरेज है, मुझे कितना मिलना है, वो सब कुछ काट कुट को ही दिखा दे रहा है। अगर ये सब कटकुट नहीं होता तो दो परसेंट और जोड़ देते, सत्ताईस परसेंट दिखता, पर पहले ही प्रसाद यहाँ पे काट के बांट चुके हैं। अब जो मिला फ्रेश ये आपको मिला, अब इसमें से कुछ नहीं कटेगा। टैक्स जो कटना है सरकार को जो जाएगा वो दस परसेंट जाना है। दूसरे जगह कहीं भी लगाएंगे आप, प्रॉपर्टी में, फ्लैट में, सेफ सेफर एफडी में, कहीं भी आपको तीस परसेंट जाना है, यहाँ आपको दस परसेंट जाना है। तो इस तरह से करके स्मॉल कैप ने इतना रिटर्न दिया। अब बात कर लेते हैं मल्टी कैप।
तो मल्टी कैप में हमने सेलेक्ट किया है आईसीआईसीआई मल्टी कैप। आईसीआईसीआई क्यों, ऊपर वाला क्यों नहीं? क्योंकि ऑलरेडी आपने निपॉन एक ले लिया है, अलग अलग करके दिखा है। एसबीआई एक ले लिया, एक एचडीएफसी, एक निपॉन, एक आईसीआईसीआई, एक कोटक। अलग अलग मजा लेना है, मेन्यू देखेंगे, हर बार अलग अलग चीज़ खाते हैं आप, अमीर आदमी हैं, एक ही चीज़ कैसे खाएंगे, मज़ा नहीं आएगा। अलग अलग तरह का फ्लेवर का चीज़ चाहिए। तो अमीरों के पास बहुत चॉइस है, गरीबों के पास ज़्यादा चॉइस नहीं है। स्मॉल कैप लिए लंबे समय तक चलते रहे, वो फाइनेंशियल फ्रीडम मिल जाएगा। तो यहाँ पे अमीरों के दृष्टिकोण से एक एक सब ले लिया। तो आईसीआईसीआई मल्टी कैप में 50 लाख का वैल्यू बना 1.98 और कोटक फ्लेक्सी कैप में बना 2.14। यहाँ पे देख लेते हैं कोटक का, कोटक का फ्लेक्सी कैप सबसे ऊपर आया, एयूएम देखेंगे 36,000 करोड़। हमने जितना भी फंड यहाँ पे लिया है उसका एयूएम काफ़ी ज़्यादा है। मल्टी कैप में देखेंगे, मल्टी कैप में आईसीआईसीआई मल्टी कैप में एयूएम है 6,900 करोड़। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा एयूएम है। अब यहाँ पे बात यह है कि 50-50 सब में लगाया था, अब सबको जोड़ देते हैं तो 13 करोड़ 98 लाख होता है, 13.98 आता है। अब इसको 5 से भाग दे देते हैं एवरेज निकालने के लिए, तो आता है 2.79, 2 करोड़ 70 लाख लगभग आता है। यानी कि 50 लाख रुपया लगाया, पिछले 10 साल में एवरेज 2 करोड़ 70 लाख रुपया हो गया। यानी कि 10 10 10 10 सब में लगा दिया, 10 लाख 10 लाख 10 लाख 10 लाख 10 लाख, ऊपर से नीचे तक, large cap, mid cap, small cap, multi cap और फ्लेक्सी कैप में, तो एवरेज 2.79 करोड़ बना है पिछले 10 साल का बात है। आप कहेंगे इतना तो जमीन भी रिटर्न दे दिया है, हमने एक लगाया था कॉर्नर वाला, बर्फी साइज का टुकड़ा खरीदा था, इतना रिटर्न मिल गया। तो मैं बोलूँगा ये वाला आपको रिटर्न मिल गया, ये वाला प्लॉट में आगे भी मिल जाएगा ऐसा ही रिटर्न, तो आप अब दुविधा में आ जाएंगे, आगे नहीं मिल सकता है। लेकिन मार्केट आज से 40 साल पहले ऐसे ही चलता आया है, ऊपर नीचे होगा, लंबे समय में जो बना रहा 15 से 20% का रिटर्न मिला है। और आने वाले 200-300 साल तक निरंतर, जब तक ये पृथ्वी चलते रहेगा, जब तक बड़ा मोगैम्बो खेल ना खेल दे, पृथ्वी को नष्ट करने के लिए इससे 10 गुना ज़्यादा सामान बन गया है, तो पूरा सामान एक बार में झोंक के पटक दे पृथ्वी पे, वो खत्म ना हो जाए तब तक, तब तक ये मार्केट निरंतर चलते रहेगा इन्फिनिटी तक। ये आदमी जिंदा रहेगा, सब कुछ चलते रहेगा, तो ये भी चलते रहेगा। इस तरह का रिटर्न आपको मिलता ही रहेगा। मैं हमेशा बोलता हूँ बैंक सेफ सेफर सेफेस्ट से 2 गुना 2.5 गुना रिटर्न यहाँ पे मिलने का संभावना है, गारंटी ठप्पा लगा के वो बोला नहीं है। लेकिन जो बने रहेंगे, समझेंगे, खोपड़ी का ब्लूटूथ ऑन रखेंगे तो 2 से 2.5 गुना रिटर्न मिल जाता है। अब एक क्वेश्चन कमेंट में हमेशा यहाँ पे पूछा जाता है कि परफॉर्मेंस अगर अच्छा नहीं हो तो कब स्विच करें, कब रिडीम करें, कब बम फोड़ दें, ऐसा करके क्वेश्चन बहुत आता है।
तो मैं एक अपना अनुभव बताता हूँ 2010 से लेके अब तक, पिछले 13 साल का अनुभव। हमने निपॉन में mutual fund में शुरू किया था, एचडीएफसी में भी किया था, आईसीआईसीआई में भी, एक्सिस में भी, सारे mutual fund में किया था इन्वेस्टमेंट, अभी भी है। तो निपॉन का परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा, बात करेंगे 2012-13 का। मैंने कुछ नहीं किया, इसके पीछे देखा अच्छा परफॉर्म किया था, अच्छा एक साल अच्छा नहीं किया, कोई बात नहीं, बना रहा। फिर अगले साल क्या देखा कि एचडीएफसी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, बाकी के कंपेयर में ये 10% कम रिटर्न दिया, इंडेक्स को भी बीट नहीं किया। फिर एक दो साल वेट किए तो पता चल रहा है कि आईसीआईसीआई के सारे फंड में वही कहानी हो गया, ये थोड़ा कम परफॉर्म किया, बाकी सब अच्छा कर रहा है। फिर वही हालत एक्सिस का हो गया। तो किसी एक समय में कोई फंड खराब किया, बाकी सब अच्छा किया, थोड़ा सा वेट करेंगे तो पता चलेगा अगले साल ये अच्छा किया, ये वाला अच्छा नहीं किया, ये अच्छा किया और ये भी अच्छा किया। फिर कुछ साल इंतजार करेंगे तो पता चलेगा ये भी अच्छा किया, ये भी अच्छा किया, अब ये वाला अच्छा नहीं किया। तो ऐसे करके आप कोई कंफर्म डिसीजन नहीं ले सकते हैं कि कौन अच्छा करेगा। ठीक उसी तरह क्रिकेट के खिलाड़ी की तरह पिछले बार शतक मारा, अगला बार कौन मार देगा 50 60 70 पता नहीं, फिर उसके अगला बार मैच में कौन मार देगा वो पता नहीं। तो आप अगर ये सोचेंगे कि ये खराब किया, यहां से पैसा यहां स्विच कर दूं, फिर अगले बार यही खराब कर देगा, तो यहां से फिर यहां स्विच कर दूं, फिर अगली बार ये खराब कर गया, फिर यहां से यहां स्विच कर दूं, लास्ट में पता चलेगा नील बटे सन्नाटा बचा। जो अकाउंट में मेरा 24-25 लाख रुपया निपॉन स्मॉल कैप में दिखा रहा है, तीन तीन हज़ार का एसआईपी किया, छोटा मोटा टॉपअप भी करते रहा, मैं ये ताम झाम देखते रहता कि अच्छा परफॉर्म नहीं किया निकल जाओ, मार्केट बढ़ गया, लाइफ टाइम हाई हो गया, अब निकाल लो, तो वो 24-25 लाख रुपया नहीं होता। मैं वहाँ से निकालूंगा जब 50 लाख रुपया हो जाएगा बच्चों के शादी के पढ़ाई के लिए, वो टारगेट सोचा है तो वैसे करूँगा, एकदम दूरदृष्टि पक्का इरादा है। इस फाइनेंशियल गोल के लिए किया था, जब तक वो पूरा नहीं होगा रिमेन इन्वेस्टेड रहेंगे। यहाँ पे जो हम बात करते हैं कि फंड परफॉर्म नहीं करना रहा है, इसका मतलब क्या है कि मार्केट और इंडेक्स से वो कम रिटर्न दिया। मान लेते हैं मार्केट ने 15% रिटर्न दिया पर फंड ने 10% 8% का रिटर्न दिया, या मार्केट ने 20% का रिटर्न दिया उसने 10-12% का रिटर्न दिया। इसी को बोलते हैं कि अंडर परफॉर्म किया दूसरे से, क्योंकि आपके पोर्टफोलियो में मोबाइल पे या स्टेटमेंट में देखेंगे 10 तरह का फंड लिया है, एक फंड में पैसा ज़्यादा बढ़ा नहीं तो उसी को बोलेंगे कि परफॉर्म नहीं कर रहा है, लेकिन वेट करेंगे तो आपको अच्छा खासा रिटर्न दिख जाएगा। आप मुझे कमेंट में करके बताइएगा कि एयूएम जिसका 5000 करोड़ है और कैटेगरी अगर अच्छा सेलेक्ट करके रखा है और उसी में कंटिन्यू करना है, तो मुझे क्वेश्चन ये है कि आप कोई ऐसा फंड देखिएगा जिसका 5000 करोड़ से ऊपर है और वो तीन साल, चार साल, पाँच साल में बेहतर परफॉर्म नहीं किया है। किसी एक साल का बात नहीं करना है, एक साल में कोई भी जा सकता है, जो सबसे टॉप पे है वो सबसे नीचे भी आ सकता है। आज आपको Nippon small cap, S B I small cap अच्छा दिख रहा है, हो सकता है अगले साल दो साल में वो अच्छा ना करे, कोई और अच्छा कर जाए। जो आज बॉटम दिख रहा है स्मॉल कैप में वो ऊपर आ सकता है। तो तीन साल, चार साल, पाँच साल में मुझे दिखाइएगा, बताइएगा कमेंट में लिख के कि ये परफॉर्म अच्छा नहीं किया और एयूएम इसका Raju भैया पाँच हज़ार करोड़ है, कोई ऐसा फंड मुझे दिखा नहीं सकते हैं। आप दिखा सकते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा। अब एक क्वेश्चन और पूछा जाता है हमेशा, टॉपअप कैसे करें? जिसको आप टॉपअप बोलता हूं मैं बार बार, उसको normal purchase in same folio ही भी बोलते हैं। Normal purchase in same folio मतलब टॉपअप। दूसरा वर्ड ये भी है additional purchase in same folio. Question आता है खरीदें कैसे? अरे भाई जो भी ऐप यूज कर रहे हैं, जो भी वेबसाइट यूज कर रहे हैं, ऐप में जाना है, फंड सेलेक्ट करना है, ट्रांजेक्ट में जाना है, अमाउंट लिखना है, पेमेंट करना है, हो गया नॉर्मल परचेज। उसी फोलियो में आपका परचेज हो गया। अगर आप फोलियो सेलेक्ट नहीं करेंगे तो नया फोलियो हो जाएगा, तो उससे भी कोई मतलब नहीं है। आपने सोने का सिक्का खरीदा था, एक संदूक में रखा था, अब खरीद के उसी संदूक में रख दिए तो वहीं पे जमा हो गया। अब नहीं संदूक में उसमें रखे, दूसरे संदूक में सोना खरीद के नया रख दिए तो क्या हो गया? माल तो उतना ही है ना। फोलियो अलग अलग होने से कुछ नहीं होता है। फोलियो अलग अलग मतलब वही संदूक अलग अलग, पर वैल्यू तो एक ही है। तो बहुत सारे लोग को कंफ्यूजन होता है, वो फोलियो बंद हो जाएगा, नया फोलियो शुरू हो जाएगा, फिर से शुरू हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। याद रखना है सोने का संदूक हर बार खरीद रहे हैं, हर बार नया नया संदूक में रख रहे हैं, तो उससे क्या फर्क पड़ता है? हाँ, मैनेजमेंट में मुश्किल हो सकता है कि भाई हर बार संदूक खोलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कहाँ है। एक जगह पे है, एक ही फोलियो में है, तो एक संदूक खोला, सब दिखा, अच्छा दस सिक्का यहीं पे है। ये आसानी होता है थोड़ा सा, एक फोलियो होने से आसानी होता है, अनेक फोलियो होने से थोड़ा सा डिफिकल्टी होगा, लेकिन पैसे में एक रुपया का भी फर्क नहीं होगा। तो इस तरह से करके आप नॉर्मल परचेज टॉपअप कर सकते हैं। अब क्वेश्चन होता है कब खरीदूं? जब जब मार्केट गिरे, एकदम बॉटम तो किसी को पता चल नहीं सकता कि कितना और गिरेगा, वो और और करके चक्कर में इंतजार ही करते रहेंगे। तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट जब जब गिरे आपको खरीद लेना है, इंतजार नहीं करना है। हमने ऐसे किया पिछले चौदह पंद्रह साल में, जब जब थोड़ा थोड़ा गिरा हमारा बैंक अकाउंट खाली और परचेज हो गया। आपको इसी तरह mutual fund के बारे में और कुछ जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, तो इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको mutual fund में शुरुआत करना चाहिए, नहीं शुरुआत किए हैं तो मिनिमम सौ रुपया से शुरुआत कीजिए। जब खोपड़ी का ब्लूटूथ तेज ऑन हो जाए फिर एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख डालिएगा। अभी आप शुरुआत कीजिए सौ रुपये पर मंथ से। ऐप का और मेरे सर्विस का लाइफ टाइम कोई चार्ज नहीं है। आप कहेंगे कि आपसे ही करना जरूरी है, आपके ही ऐप से करना जरूरी है, कोई जरूरी नहीं भाई, सैकड़ों ऐप है, कहीं से करेंगे। नहीं कुछ समझ में आता है, बगल के एसबीआई ब्रांच में जाइए, चेक काट के दो लाख चार लाख दे दीजिए, एफडी में पैसा पड़ा ही होगा, एफडी को चेंज करके mutual fund में झोंक दीजिए, फिर देखिए मज़ा लंबे समय में क्या होता है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे जरूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.